website kaise banate हो, वो भी विदाउट इन्वेस्टमेंट, बिना एक भी रुपया लगाए आप लोग सिंपल सी एक website क्रिएट कर सकते हो। समझ रहे हो ना? मतलब कि सिंपल सी एक website क्रिएट कर सकते हो किसी भी टाइप का। आप चाहे तो ऑनलाइन शॉपिंग की website बनाओ, या तो फिर कोई एनिमे मूवी सॉन्ग डाउनलोड की website बनाओ, या किसी भी टाइप की website बनाओ। आप लोग यहाँ से website क्रिएट करके, मैं जिस Platform का नाम बताने वाला हूँ और जो हम मैं आप लोगों को प्रैक्टिकली करके दिखाने वाला हूँ पूरा का पूरा हर एक चीज़, कि यहाँ पे आप लोगों को ना तो डोमेन खरीदना है ना तो होस्टिंग खरीदना है, आप लोगों को कुछ भी नहीं खरीदना है। मैंने बोला ना आप लोगों को एक रुपया भी नहीं इन्वेस्टमेंट करना है। आप लोग अपनी website क्रिएट भी कर लोगे और गूगल में उसको रैंक भी करा लोगे। रैंक कराने के लिए एसईओ करना पड़ेगा, जिसका वीडियो के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ओके, तो आप लोग वहां से अपने website में एसईओ कैसे करते हैं आप लोग वहां से जाके देख लेना, मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के रखा हुआ है एसईओ के ऊपर। तो चलिए देखते हैं कि website free में कैसे बना सकते हैं हम लोग। सबसे पहले अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर आते हैं, आप लोगों को ब्राउजर में आना है। ब्राउजर में आने के बाद यहाँ पे सिंपल सा Blogger नाम करके सर्च कर लेना है। Blogger ये एक Platform है जो कि गूगल ने लॉन्च किया हुआ है इस चीज को। ओके, तो यहाँ पे गूगल ने लॉन्च किया हुआ है Blogger नाम करके एक Platform है। मैं बोल रहा हूँ ये वीडियो देखने के बाद आप अर्निंग स्टार्ट कर दोगे, समझे। और अर्निंग आप लोगों की कैसे होगी, वो एडसेंस के थ्रू होगी। एंड एडसेंस का अप्रूवल कैसे लेना वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो में देखेंगे कि हम लोगों को website कैसे क्रिएट कर सकते हैं। ओके, तो सिंपल सा जिन लोगों का पहले से अकाउंट है वो साइन इन के ऊपर क्लिक कर लो, जिन लोगों का अकाउंट नहीं है वो क्रिएट योर ब्लॉग के ऊपर क्लिक करो एंड एक जी, कोई भी एक जीमेल आईडी से इसमें लॉग इन कर लो। ओके, मतलब कि साइन अप कर लो। तो मेरा ये एक जीमेल अकाउंट है, मैं इससे यहाँ पे साइन अप कर लेता हूँ। ओके, साइन अप करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे पूछा जाएगा choose the name for your blog, मतलब कि आपका जो ब्लॉग होने वाला है, मतलब कि यहाँ पे बोल रहा है कि जो आपकी website का जो नाम होने वाला है वो नाम क्या होने वाला है आपकी website का। तो मैं यहाँ से दे देता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे कुछ भी लिख देता हूँ, आकाश वन टू वन टू। ओके, तो मैं यहाँ से कुछ भी लिख लेता हूँ। आप लोगों को अपने अकॉर्डिंग लिखना है कि आप किस टाइप का यहाँ पे नाम रखना चाहते हो अपनी website का। ओके, तो आपकी जो website का जो लिंक क्रिएट होगा, मतलब कि जो लिंक बनेगा वो किस नाम से लिंक बनना चाहिए। ओके, तो मैं यहाँ से आकाश वन टू वन टू लिखता हूँ, इसी नाम से मेरा जो है कि बनना चाहिए। नहीं बन रहा है तो मैं और भी कुछ यहाँ पे लिख दूंगा। चलिए, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप लोगों को अगर ऐसा रेड में नहीं दिख रहा है, जो कि आप लोगों का जो यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन है, अगर जब तक रेड में नहीं आ रहा है तब तक समझ लो कि जो नाम आप लोग यहाँ पर दे रहे हो वो अवेलेबल नहीं है, वो नाम किसी और ने पहले से ले चुका हुआ है, समझे। तो यहाँ पे डिस्प्ले नेम, तो मैं डिस्प्ले नेम यहाँ पे दे देता हूँ आकाश। चलिए फिनिश के ऊपर क्लिक करते हैं। फिनिश के ऊपर क्लिक करते ही आप लोग अपने डैशबोर्ड के ऊपर पहुंच जाओगे, मतलब कि Blogger के डैशबोर्ड के ऊपर पहुंच जाओगे। अब आपकी website क्रिएट हो चुकी है, यहाँ पर आपकी website जो है कि क्रिएट हो चुकी है, बट आप उसको देखोगे कैसे, तो नीचे यहाँ पे लेफ्ट साइड में व्यू ब्लॉग का एक ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करो। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोगों की जो है कि website यहाँ पे खुल जाएगी। जैसे कि मैंने आकाश वन टू वन टू यहाँ पे दिया हुआ था, ओके, नाम टाइटल टाइटल का नाम दिया हुआ था। एंड यहाँ पे जो मैंने कि लिंक का नाम दिया हुआ था Akash one two one two V I S H. Okay, तो यहाँ पे मेरा लिंक क्रिएट हो गया। अब ये जो हम लोगों की जो लिंक क्रिएट हुई ना Akash one two one two V I S H, ये हम लोगों का डोमेन नहीं, ये सब डोमेन है। देखो मैं आप लोगों को एक चीज क्लियर करता हूँ यहाँ पे, जो कि बहुत लोगों के माइंड में चलेगा, ये हमारे नाम के ब्लॉगस्पॉट डॉट कॉम ये नाम क्यों आ रहा है? तो देखिए मैं बताता हूँ, फ्री में कहीं पर भी कोई भी चीज़ आप लोगों को नहीं मिलती, ये आप लोगों को भी पता है। एक रुपए के चॉकलेट के पीछे भी टैक्स भरना पड़ता है हम लोगों को, कोई भी चीज़ फ्री में नहीं मिलती है। ओके, तो यहाँ पे हम लोगों को सब डोमेन दिया जा रहा है ताकि हम लोग अपनी website क्रिएट कर सकते हैं। Blogger क्या बोल रहा है, आप मेरे डोमेन का यूज करके सब डोमेन क्रिएट करके अपनी website को रन करो, गूगल पर रैंक कराओ एंड उसे एडसेंस के थ्रू अर्निंग करो या किसी और चीज से अर्निंग करो या कोई चीज सेल करके अर्निंग करो, कैसे भी अर्निंग करो, यहाँ पे Blogger को उससे मतलब नहीं है। आप यहाँ पे फ्री में website क्रिएट करो, यहाँ पे कोई पेड वर्जन नहीं, यहाँ पे कोई सब्सक्रिप्शन नहीं, यहाँ पे कोई मेंबरशिप नहीं है, समझे। यहाँ पे हर एक चीज फ्री है, आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। तो देखो ये हमारी website है। ओके, अगर आप लोगों को जो है कि आपका website का जो होम पेज हो अगर वो अच्छा नहीं लग रहा है तो आप लोग क्या करो, यहाँ पे ब्राउजर में आओ एंड यहाँ पे लिखो Blogger theme for free. Okay, Blogger theme for free, यहाँ पे बहुत सारी वेबसाइट्स मिल जाएंगी। यहाँ पे जो है कि बहुत सारी आप लोगों को वेबसाइट्स मिल जाएंगी। यहाँ पे कोई भी जो भी थीम आप लोगों को पसंद आए अपनी website के अकॉर्डिंग आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। जो भी थीम आप लोग वहाँ से डाउनलोड करोगे ना, वो एक जिप फाइल में कन्वर्ट होके आता है। जो भी फाइल आप लोग डाउनलोड करोगे ना, उसके ऊपर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा कंप्रेस टू जिप फाइल। जैसे आप लोग कंप्रेस टू जिप फाइल के ऊपर क्लिक करोगे ना, वो फाइल पूरा का पूरा खुल जाएगा एंड इजीली आप लोग उस थीम को अपनी website में ऐड कर सकते हो। तो कैसे ऐड करना है, सबसे पहले हम लोग थीम कैसे ऐड करते हैं सबसे पहले हम लोग वो देखेंगे। थीम के ऑप्शन में आ जाते हैं, यहाँ लेफ्ट साइड में थीम का एक ऑप्शन दिया हुआ है। थीम के ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पे जो कस्टमाइज के बाजू में जो एरो का बटन दिख रहा है ना, हम लोगों को सिंपल सा उसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद रिस्टोर के ऊपर जाने का है हम लोगों को। जाने के बाद यहाँ से अपलोड के ऊपर क्लिक कर देने का है। क्लिक करने के बाद जहाँ पे भी आप लोगों ने अपने फाइल को सेव किया हुआ है, मतलब कि थीम को सेव किया हुआ है, वहां पे आ जाओ। जैसे कि मैंने यहाँ पे डाउनलोड फोल्डर में सेव किया हुआ है। तो जब भी अगर आप लोग उस फाइल को एक्सट्रैक्ट नहीं करोगे तो यहाँ पे शो नहीं करेगा, समझे। अगर उसको एक्सट्रैक्ट कर दोगे तो यहाँ पे शो करने लगेगा जो भी आपके थीम का नाम रहेगा। एंड सिंपल सा इसके ऊपर क्लिक करो। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो भी आपको एक्सएमएल फाइल नाम करके जो भी टाइप दिखेगा ना, तो यहाँ देखिए ऊपर साइड में टाइप यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है। टाइप में आओ, नीचे जो एक्सएमएल फाइल रहेगा ना उसके ऊपर क्लिक करो। क्लिक करने के बाद हमारा जो है कि थीम यहाँ पे रिस्टोर हो जाएगा, मतलब कि चेंज हो जाएगा। ओके, तो मैं यहाँ से आता हूँ एंड इसको रिफ्रेश करता हूँ अपनी website को। तो देखते हैं हमारा जो है कि थीम यहाँ पर लगा हुआ है कि नहीं लगा। तो जैसे कि मेरे पास जो थीम था वो मेरा यहाँ पे थीम लग चुका है। तो देखिए ये कितना अट्रैक्टिव थीम है। ओके, मैं यहाँ से इसको कहीं से भी कस्टमाइज कर सकता हूँ, कुछ भी चेंजेस कर सकता हूँ। ओके, यहाँ पे मैं फ्री में कुछ भी चेंजेस कर सकता हूँ, किसी भी चीज़ को हटा सकता हूँ, कोई भी चीज़ ऐड कर सकता हूँ, यहाँ पे मैं हर एक चीज़ कर सकता हूँ। बट हम लोग इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ बेसिक का सीखेंगे कि बेसिकली हम लोग website कैसे क्रिएट कर सकते हैं। एंड जो नेक्स्ट वीडियो में क्रिएट करने वाला हूँ वो रहेगा पूरा पूरा एडवांस लेवल पे कि Blogger पे एडवांस टाइप में हम लोग website कैसे क्रिएट कर सकते हैं। मतलब कि हर एक चीज छोटी से लेके बड़ी, ओके, हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी हम लोग उसी वीडियो में देखेंगे। आपका हर एक डाउट क्लियर हो जाएगा। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए रेडी रहना, ओके। तो यहाँ पे जो है कि हमारा थीम अपलोड हो चुका है। अपलोड होने के बाद तो हमारी website कुछ ऐसी दिख रही है, ओके। अभी यहाँ पे हम लोग सिर्फ बेसिकली देखेंगे, ओके, समझे। अब बारी है कि हम लोग इसमें किसी भी चीज को अपलोड कैसे करेंगे। मान लीजिए कि अगर आप लोगों को आर्टिकल लिखना पसंद है तो मैं तो यहाँ पे पोस्ट का ऑप्शन है पहला। तो यहाँ पे आप जितना भी पोस्ट डालोगे, जैसे इंस्टाग्राम पे पोस्ट आप लोग डालते हो वैसे आप लोगों को पूरा का पूरा होम टैब में दिख जाता है। वैसे यहाँ पे भी दिख जाता है कि आप यहाँ पे कितने आर्टिकल अपलोड किए हो एंड कितने पोस्ट यहाँ पर डाले हुए हैं। दूसरा ऑप्शन है स्टेट्स का, मतलब कि यहाँ पे आप लोगों को दिखाएगा कि यहाँ पे महीने में एवरीडे यानी कि लास्ट मंथ कितने व्यूज आ रहे हैं। ये तीन व्यूज इसलिए दिखा रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पे अपने से ही इसको तीन बार इसको व्यू कर चुका हूँ, ओके। तो अपने से अपनी website को ज़्यादा बार व्यू नहीं करना, समझ रहे हो, ज़्यादा बार व्यू नहीं करना अपनी website को। तो यहाँ पे पूरा का पूरा डाटा शो करेगा कि ट्रैफिक कहाँ से आ रहा है, कहाँ से लोग आप आपकी website को देख रहे हैं, ओके। तीसरा है कमेंट, जो भी आप लोग के पोस्ट के ऊपर कमेंट करेंगे वो पूरा का पूरा कमेंट यहाँ पे दिखेगा। अब यहाँ पे दिया हुआ है फोर्थ ऑप्शन अर्निंग का, तो इसको हम लोग देखेंगे सबसे लास्ट एपिसोड में, ओके। तो मैं इसका एक जो है कि प्लेलिस्ट तैयार करता हूँ, ओके। प्लेलिस्ट के अंदर मैं पूरी की पूरी वीडियो को ऐड कर दूंगा, जैसे जैसे वीडियो क्रिएट होती रहेंगी वैसे वैसे मैं प्लेलिस्ट के अंदर उसको ऐड करते रहूंगा। तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाना एंड वहां से पूरा पूरा वीडियो आप लोग वहां से देख सकते हो। एक लाइन से आप लोगों को वीडियो ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक ही जगह आप लोगों को पूरा का पूरा Blogger का पूरा का पूरा वीडियो वहां पे मिल जाएगा, ओके। स्टार्टिंग से लेके अर्निंग तक का हर एक वीडियो वहां पर मिल जाएगा। फिर यहाँ पे पेजेस का ऑप्शन है, कितना पेजेस क्रिएट कर रहे हो। लेआउट का ऑप्शन है, अपनी website में कैसे चेंजेस लाना है। थीम का ऑप्शन तो हम लोगों ने देख ही लिया। यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन है, यहाँ पे बहुत सारे सेटिंग है जो कि हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हम लोग बेसिकली देखेंगे कि website में नॉर्मली होता क्या क्या चीज़ है, ओके। फिर यहाँ पे रीडिंग लिस्ट है, ओके। रीडिंग लिस्ट वैसे तो हम लोग हम लोगों को कुछ काम का है नहीं रीडिंग लिस्ट। तो यहाँ पे आते हैं, अब यहाँ पे हम लोगों को पोस्ट डालने के लिए क्या करना पड़ेगा, मतलब कि जो आर्टिकल रहेगा वो हम लोगों को कैसे अपलोड करना है। तो यहाँ पे न्यू पोस्ट का एक ऑप्शन है, ओके।
तो यहाँ पे न्यू पोस्ट का एक ऑप्शन है, तो यहाँ पे आने के बाद अपना जो भी एक टाइटल है उसको यहाँ पर डालो। ओके, तो टाइटल कीवर्ड क्या होता है इसके ऊपर भी मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि टाइटल कैसे फाइंड आउट करें, ऐसा कौन सा टाइटल हम लोग ले जो कि गूगल पर रैंक कर जाए, हमारी website टॉप टेन में दिखने लगे। ओके, तो कीवर्ड रिसर्च पे भी एक वीडियो बनेगा। ये पूरा का पूरा जो है कि आप लोगों को प्लेलिस्ट में ही मिलेगा, टेंशन मतलब आप लोगों को ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी कहीं पर भी। मैं एक टाइटल लेता हूँ, top ten movies in the world. Okay, तो ये मेरा टाइटल हो गया। ओके, ये मेरा टाइटल हो गया, टाइटल मिल गया। अब मैं इसी टाइटल को कॉपी करता हूँ एंड यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। एंड यहाँ पे आप लोगों को जो भी लिखना है, जो भी इमेजेस ऐड करना है, अभी इमेजेस कैसे ऐड करना है मैं सबसे पहले आप लोगों को वो सिखा देता हूँ। अगर आप लोग मान लो यहाँ से पैराग्राफ आप लोगों ने लिख दिया, टाइपिंग भी कर दिया, हर एक चीज कर दिया, बट आप लोगों को इमेज और वीडियोस यहाँ पे अपलोड करने में प्रॉब्लम हो रही है, तो कैसे करेंगे? सिंपल से यहाँ पे एक ऑप्शन दिया हुआ है इंसर्ट इमेज, इसके ऊपर आ जाओ। इसके ऊपर आने के बाद आप लोगों को अगर फोटोज में जाना है फोटोज में जाओ, Blogger से अगर लेना है इमेज तो Blogger में आओ, अगर इमेज का कोई लिंक है तो यहाँ से क्लिक कर दो, नहीं है तो अगर आप लोगों ने पहले से डाउनलोड करके रखा हुआ है अपने सिस्टम में तो वहाँ से जाओ एंड उसको अपलोड कर लो। चूज फाइल के ऊपर आओ, चूज फाइल के ऊपर आने के बाद यहाँ से आप लोग कोई भी एक इमेजेस यहाँ से ले लो। जैसे कि मैं यहाँ पे अपना कोई भी एक इमेजेस ले लेता हूँ, एक सेकेंड, यहाँ से मैंने इमेजेस ले लिया। ओके, फिर इसको सिलेक्ट करो। सिलेक्ट करने के बाद जो भी हमारा इमेजेस रहेगा वो यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। ओके, तो ये हमारा इमेज भी लग गया। आप इसकी साइज भी इंक्रीज कर सकते हो एंड इसको लेफ्ट राइट में भी कर सकते हो। ओके, तो मैंने इसको राइट में रखा हुआ है एंड यहाँ पे एक ऑप्शन दिया हुआ है इमेज साइज। ओके, तो वही है, आप लोग यहाँ से एक्स्ट्रा लार्ज, ओके, आप कोई भी साइज का यहाँ पे कर सकते हो। ओके, तो मैं इसको स्मॉल में ही रहने देता हूँ। एक सेकेंड, आप लोगों को समझ में आ गया ना कि इमेजेस को कैसे अपलोड करना है। अब बारी वीडियोस को, तो जस्ट उसके बाजू में ही एक वीडियो का ऑप्शन दिया हुआ है, इंसर्ट वीडियो, सेम प्रोसेस है, कर लेना, ट्राई कर लेना, आप लोगों को आ जाएगा। ओके, अगर किसी भी चीज को आप लोगों ने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड तो यूज किया रहेगा, सभी ने यूज किया रहेगा एम एस वर्ड। ओके, तो सेम काम है, सेम सेम एम एस वर्ड ही समझ के चलाओ, एकदम इजी लगेगा। अगर आप लोग इसको बहुत भारी में लेके चलोगे तो आप लोगों को बहुत प्रॉब्लम आएगा। अगर आप लोग इसको बहुत ही सिंपल में समझ लो कि ये आप लोगों के लिए बेसिक चीज है, मतलब कि जिसने भी एम एस वर्ड को एकदम अच्छे से सीखा हुआ है उसके लिए इस एडिटर को यूज करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, समझ रहे हो ना। तो यहाँ पे मैं इसको बोल्ड भी कर सकता हूँ एंड इटैलिक भी कर सकता हूँ एंड इसको मैं अंडरलाइन भी दे सकता हूँ। ये आप लोगों को तो पता रहेगा। मैं इसका कलर भी यहाँ से चेंज कर सकता हूँ। ओके, तो मैं इसका कलर यहाँ से चेंज कर देता हूँ।
तो देखिए इसका कलर अंडरलाइन हो गया, बोल्ड हो गया। ओके, तो ऐसे हम लोग यहाँ पे मतलब कि अपने टाइटल के अकॉर्डिंग यहाँ पे आप लोगों को जितने भी इमेजेस ऐड करने इमेजेस ऐड कर दो, यहाँ पे टाइटल लिखो। ओके, एंड उसके बारे में पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन, पूरा का पूरा कहानी लिख डालो, जो भी आपसे रिलेटेड। फॉन्ट की जो टाइप है वो भी यहाँ से चेंज कर सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ से फॉन्ट की टाइप चेंज कर देता हूँ। ओके, एंड यहाँ पे एक ऑप्शन दिया हुआ है फॉन्ट की साइज यहाँ पे चेंज करने के लिए। तो मैं फॉन्ट की साइज यहाँ पे मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ पहले, एंड फिर यहाँ पर आता हूँ एंड इसको मीडियम में कर देता हूँ। एंड ये जो हमारा मेन टॉपिक है मैं इसको पूरा पूरा लार्जेस्ट में कर दूंगा। ओके, मतलब कि एक्स्ट्रा लार्ज, लार्जेस्ट में मैंने इसको क्लिक कर दिया। तो यहाँ से हम लोग वर्ड को भी कस्टमाइज कर सकते हैं अपने हिसाब से। अगर किसी समझ लीजिए कि यहाँ पे आप लोगों ने, मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, जैसे कि आप लोगों ने यहाँ पे फर्स्ट नाम दिया। ओके, यहाँ पे मैंने लिखा है कि ये एक मूवी है। ओके, तो मैं एक किसी एक मूवी का नाम ले लेता हूँ, जैसे कि ट्रिपल आर का नाम ले लेता हूँ मैं यहाँ पे। एंड उसके बारे में मैंने यहाँ पे पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन लिख डाला। ओके, डिस्क्रिप्शन यहाँ पे पूरा का पूरा लिख डाला मैंने उसके बारे में। एंड यहाँ पे एक इमेजेस दे दिया हुआ है। एंड अब बारी है कि जो मूवीज का जो डाउनलोड लिंक रहेगा वो कहाँ से हम लोग ऐड करेंगे। ओके, तो यहाँ पे आने का है, समझ लीजिए कि यहाँ पे मैं इसको डाउनलोड लिख देता हूँ। ओके, डाउनलोड बटन क्रिएट कर देते हैं हम लोग इसको। एंड फिर इसको सिलेक्ट करो। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे लिंक का ऑप्शन दिया हुआ है। ओके, यहाँ पे उस लिंक को यहाँ पे डाल देना, जैसे कि मैं यहाँ पे ले लेता हूँ अमेजन डॉट इन को। आप लोग उस लिंक को यहाँ पे डाल देना। डालने के बाद अप्लाई का ऑप्शन पे क्लिक कर देना। जैसे कोई भी बंदा अगर इस लिंक के ऊपर क्लिक करेगा, जैसे कि अभी हम लोग अपनी website में आते हैं, एक सेकंड, सबसे पहले आप लोग जब भी यहाँ पे कुछ भी चेंजेस करो, आप लोगों को यहाँ पे पब्लिश के ऊपर क्लिक कर देना है। जब तक आप लोग पब्लिश नहीं करोगे तो ये जो चीज़ है, ये जो पोस्ट है, वो आप लोगों का चेंज नहीं होगा और ना ही पब्लिश होगा आपकी website में और ना ही कोई देख पाएगा। तो मैं सिंपल से यहाँ पे आके रिफ्रेश करता हूँ अपनी website में, तो जो हम लोगों ने पोस्ट अभी फिलहाल में अपलोड किया हुआ है तो वो हम लोगों को दिख रहा है कि नहीं हमारी website में। तो देखो वो पोस्ट जो है कि हमारी website का यहाँ पे दिख रहा है, जो कि हम लोगों ने अभी फिलहाल में अपलोड किया हुआ था। तो अपने पोस्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो भी हम लोगों ने यहाँ पे डाला हुआ था वो आ गया। एंड जो लिंक हम लोगों ने डाला हुआ था वो भी यहाँ पे आ गया हुआ है। ओके, तो जैसे कोई भी बंदा अगर आपकी लिंक के ऊपर क्लिक करेगा तो सीधा सीधा वहां पर पहुंच जाएगा, या तो जहाँ पे भी आप लोगों ने डाउनलोड करने का, या तो गूगल ड्राइव का ऑप्शन दिया हुआ है, या कहीं का भी और लिंक वहां पर दिया हुआ है। ओके, तो ये था कि हम लोग पोस्ट कैसे अपलोड कर सकते हैं। एंड पेजेस, यहाँ पे एक पेजेस का ऑप्शन दिया हुआ है, पेजेस कैसे ऐड करेंगे। पोस्ट के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे ऊपर न्यू पोस्ट का ऑप्शन आएगा, मतलब कि ऐड करने के लिए। पेजेस के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे न्यू पेज ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो न्यू पेज के ऊपर क्लिक करो, सेम प्रोसेस रहेगा, हर एक चीज सेम रहेगा। ओके, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ मूवीज। ओके, मूवीज एंड पेजेस में आप लोगों को जो भी ऐड करना रहेगा, कुछ भी ऐड करना रहेगा यहाँ पे ऐड करो एंड सिंपल से इसको पब्लिश करो। पब्लिश करने के बाद कंफर्म करो। कंफर्म करने के बाद आप लोगों को शेयर के ऊपर क्लिक करना है। शेयर के ऊपर क्लिक करने के बाद आप लोगों को इस लिंक को कॉपी कर लेना है। ओके, जो भी आप लोगों ने पेज अभी क्रिएट किया हुआ है इस लिंक को यहाँ से कॉपी कर लो। ओके, कॉपी करने के बाद क्या करना है, हम लोग को अब लेआउट में आना है। ओके, लेआउट में आने के बाद यहाँ पे अभी समझ लीजिए कि जो हम लोग को यहाँ पे ऐड करना है अभी होम अबाउट कॉन्टेक्ट। ओके, तो यहाँ पे अभी ये जो बीच वाला जो features, documentation and download this template, हम लोग इसको नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही डीपली समझना पड़ेगा आप लोगों को। तो फर्स्ट वीडियो में हम लोग इतना डीपली नहीं जाएंगे। तो यहाँ पे जो लेफ्ट साइड में जो ऊपर यहाँ पे कॉर्नर में दिया हुआ है होम अबाउट कॉन्टेक्ट, तो हम लोग इसके जस्ट बाजू में एक पेज ऐड करेंगे जो कि हमारा मूवीज का पेज था। ओके, तो यहाँ पे हम लोग आ जाएंगे सिंपल सा contact home about. Okay, top navigation का एक ऑप्शन दिया हुआ है लिंक लिस्ट नाम करके, एंड एडिट के ऊपर क्लिक करो तो यहाँ पे हम लोग का होम अबाउट कॉन्टेक्ट। ओके, तो मैं ऐड अ न्यू आइटम यहाँ पे क्लिक करता हूँ। Okay, add a new item के बाद फिर हम लोगों का जो भी पेज का नाम था उसको यहाँ पे डाल दो, मूवी। ओके, और जो उसको यूआरएल जो हम लोगों ने कॉपी किया हुआ है एंड उसको सिंपल से यहाँ पे पेस्ट कर दो। पेस्ट करने के बाद सेव कर दो। ओके, एंड यहाँ से भी सेव कर दो। सेव करने के बाद यहाँ से भी सेव कर दो। यहाँ पे राइट साइड में कॉर्नर में एक ऑप्शन है सेविंग का। ओके, एंड सिंपल सा आओ अपनी website को रिटर्न से रिफ्रेश कर लो। तो यहाँ पे आप लोगों का पेज जो है कि यहाँ पे दिखने लगेगा कि आप लोगों ने कौन सा पेजेस यहाँ पे डाला था। और यहाँ पे हम लोगों ने दो चार कुछ वर्ड लिखे थे, वो आप लोग वो हम लोगों को दिखने लगेगा यहाँ पे। तो समझे, तो एक सिंपल सी website ऐसे क्रिएट होती है। एंड अभी पोस्ट से लेके रीडिंग लिस्ट तक का जितने भी ऑप्शन है ये पूरा का पूरा एडवांस लेवल पे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। ओके, नेक्स्ट वीडियो में पूरा का पूरा ऑप्शन कवर हो जाएगा, टेंशन मतलब नेक्स्ट वीडियो में पूरा का पूरा ऑप्शन हम लोग खत्म कर देंगे, एकदम पूरा का पूरा डीपली जाके। एंड फिर उसके नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जाएंगे कि मतलब कि अपनी website को रैंक कैसे कराएं। ओके, अपनी website को रैंक कैसे कराएं, थर्ड ऑप्शन हम लोग का ये रहेगा। एंड फोर्थ ये रहेगा कि हम अपनी website से अर्निंग करने के लिए क्या करना होगा, गूगल एडसेंस का अप्रूवल कैसे लेना होगा, हम लोग वो देखेंगे। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो के लिए रेडी रहो एंड फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि नेक्स्ट वीडियो आप लोगों को तुरंत का तुरंत मिलता रहे। एंड जिन लोगों को भी प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करना आता तो मैं तो मैं आप लोगों को सिंपल सा बता देता हूँ। सिंपल सा मेरे चैनल के ऊपर जाओ, चैनल के ऊपर जाओगे तो नीचे आप लोगों को एक प्लेलिस्ट का ऑप्शन दिखेगा। ओके, प्लेलिस्ट का ऑप्शन दिखेगा। प्लेलिस्ट के ऑप्शन पे जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो वहाँ पे आप लोगों को how to create website नाम करके एक प्लेलिस्ट मिलेगा। उसके ऊपर जैसे क्लिक करोगे आप लोगों को पूरा पूरा वीडियोस वहाँ पे एक ही जगह पर मिल जाएगा। ओके, तो चलिए फटाफट से एंड एक लाइक कर दो एंड शेयर कर दो फटाफट से।